हेलो, मैं चंद्रिका राजपूत Gopinath Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे बेसन के लड्डू। तो चलिए ये लड्डू बनाना शुरू करें। यहाँ हमने एक बाउल बेसन लिया है। ये बेसन घर का है, तैयार पैकेट वाला बेसन नहीं है। एक बाउल पानी लिया है, पानी थोड़ा बच जाएगा, और एक बाउल चीनी ली है। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे, इसमें हम ऐड कर देंगे बेसन। और बेसन में हमें जितनी ज़रूरत लगे इतना पानी हम ऐड करते जाएँगे और ये बेसन का हम स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। हमें पानी थोड़ा-थोड़ा ही ऐड करना है और इस तरह से हमें पहले चम्मच से अच्छी तरह से बैटर को बना लेना है ताकि इसमें कोई गुठली ना रहे। बूंदी बनाने के लिए हमें बैटर जो हम बनाते हैं वही हमारा ठीक तरह से बनेगा, तभी हमारी बूंदी अच्छी बनेगी। तो हमें ये बैटर बनाने में बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। इस तरह का हमें बैटर बनाना है जो बाद में एक बूंद बूंद ऐसे गिरे। अब हम इसको साइड पे रख देंगे। हमारा इतना पानी बच गया है, जो हमने एक बाउल पानी लिया था इसमें इतना पानी बच गया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे और इसमें हम एक बाउल पानी ऐड कर देंगे। चीनी को हम घोलने के लिए गैस पर रख देंगे। गैस की फ्लेम लो रखेंगे और दूसरे गैस पर हम एक कढ़ाई में तेल भी रख देंगे। तो ये बैटर हमें अब हाथ क्लीन करके एक ही डायरेक्शन में कंटिन्यू पाँच या सात मिनट तक बहुत स्पीड से घुमाना है ताकि इस बैटर फूल जाए और इसका कलर भी चेंज हो जाए और इसमें एयर आ जाए। तो आप देख सकते हो इसका कलर चेंज हो गया है। तो इस तरह का हमारा बैटर बनना ज़रूरी है, तब भी हमारी बूंदी अच्छी बनेगी। इसमें बबल्स भी आ गए हैं।
और ऐसे धीरे धीरे ड्रॉप्स की तरह गिरते हैं। अब हमने जो चीनी घुलने के लिए रख दी थी, इसमें हम इलायची पाउडर और ऑरेंज कलर का food कलर ऐड कर दिया है। अब एक छोटे बाउल में हमने थोड़ा सा बूंदी का बैटर लेके ग्रीन कलर ऐड कर दिया है और बाकी का जो बैटर है, इसमें हमने ऑरेंज कलर ऐड कर दिया है। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम, हमारा ये जो तेल गर्म हो गया है, इसको हम एक चम्मच भर के लेंगे और बूंदी का जो बैटर है, इसमें ऐड कर देंगे ताकि हमारी बूंदी क्रिस्पी बने। अब हम तेल गर्म हुआ है या नहीं वो चेक कर लेंगे। हमें जो ये मीडियम हॉल वाली ग्रेटर आती है वो लेना है। अगर आपके पास जो झारा होता है जिसका छेद थोड़ी दूरी दूरी में हो, ऐसा हो तो इसमें भी हम बूंदी बना सकते हैं। तो ये ग्रेटर में हम बूंदी का बैटर ऐड करके अब ग्रेटर को हम तेल से एक फीट जितनी हाइट तक ले जाएँगे। अब इतनी हाइट से हम बूंदी गिराएँगे तो हमारी बूंदी अच्छी तरह से बनेगी और एक दूसरी आपस में चिपकेगी भी नहीं। और हमें ये तलने के लिए जो हम कढ़ाई लेंगे वो चौड़ाई वाली हो वैसे ही लेनी है। इस तरह से हम बूंदी को तल लेंगे और इसको हमें क्रिस्पी करना ज़रूरी है। तो ये थोड़ी ही देर में क्रिस्पी हो जाती है। ये हमारी बूंदी रेडी हो गई है। अब हम दूसरी बूंदी भी इस तरह से तल लेंगे, पर इसके पहले हमें जो हमने ग्रेटर लिया है इसको हमें अच्छी तरह से क्लीन करना ज़रूरी होता है। ये बूंदी हमारी गोल गोल मोती जैसी क्रिस्पी तैयार हो गई है। इसको हम तोड़ के देख सकते हैं ये कितनी आसानी से टूट गई है और ये क्रिस्पी भी बहुत बनी है। अब मैंने ग्रेटर को नीचे से अच्छी तरह से हाथ से साफ कर लिया है। अब हम दूसरी बूंदी भी इस तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये बूंदी हमारी इस तरह से ग्रेटर से भी हम बना सकते हैं या कोई ऐसा झारा हो जिसका छेद दूर दूर हो, इस ऐसे झारे से भी हम बना सकते हैं। यहाँ हमारी बूंदी सारी तैयार हो गई है। ये जो हमने ग्रीन कलर का बैटर बनाया था उसकी भी हमने बूंदी बना ली है और ये एकदम क्रिस्पी बनी है।
और अब जो हमने चाशनी बना के रखी थी, वो हमारी ठंडी हो गई थी तो इसको हम थोड़ा गर्म कर लेंगे और इसमें हम bundi ऐड कर देंगे। तो चाशनी हमें कोई एक तार की या ऐसी नहीं बनानी, इसको सिर्फ जैसा हनी का होता है टेक्सचर वैसा ही हमें इस चाशनी को बनाना है। तो ये bundi को हम इस चाशनी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको दबा के हम ढक के रख देंगे। फिर हम थोड़ी देर के बाद फिर इसको मिक्स कर लेंगे। ऐसे दो तीन बार कर लेना है ताकि जो ऊपर भी चा जो bundi है वो अच्छी तरह से चाशनी में डूब जाए। ये हमारी bundi अच्छी तरह से चाशनी में तैयार हो गई है और इसमें अब हम एक चम्मच शुद्ध घी ऐड कर देंगे, जिससे हमारी bundikeladdu शाइनिंग वाला बनेगा। घी को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी आप देख सकते हो ये bundi में चाशनी कितनी अच्छी तरह से घुल गई है। अब इसका हम लड्डू बना लेंगे। थोड़ा-थोड़ा प्रेस करते हुए हमें लड्डू बना लेना है। थोड़े ही दिन में गणेश चतुर्थी आने वाली है, तो इस गणेश चतुर्थी पे आप इस तरह का bundikeladdu ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा जो नया वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।